अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफ़ैल है और आज से हम R programming की सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं। R programming क्या है आपको अच्छे तरीके से पता है कि data science के लिए दो लैंग्वेजेस यूज़ की जाती हैं। मैं ज़ुबान की बात नहीं कर रहा बोलने की, मैं बात कर रहा हूँ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की। पहली है पाइथन, दूसरी है आर। या तो आप पाइथन सीखते हैं या आर सीखते हैं। अगर आप साइंटिफिक रिसर्च के फील्ड में हैं तो I would suggest you to go with R. अगर आप इंडस्ट्रियलाइज्ड काम के अंदर जाना चाहते हैं तो I would suggest to go to Python first. लेकिन अगर आप ये दोनों लैंग्वेजेस साइड बाय साइड सीखना चाहते हैं तो it's up to you. तो इस वीडियो में मैं आपको ज़्यादा इधर उधर की बातों की तरफ नहीं ले जाने वाला, टू द पॉइंट चलते हैं और देखते हैं कि आर को किस तरीके से अपने पीसी के अंदर इंस्टॉल करना है और इसके फ़ायदे कौन-कौन से हैं, कौन से सॉफ्टवेयर हमें चाहिए और किस तरीके से आप R programming अच्छी तरह सीख सकते हैं। बिलीव मी, ये सात दिन का कोर्स आपको बहुत फ़ायदा देने वाला है और हो सकता है इसके बाद भी मैं इसी प्लेलिस्ट के अंदर चीज़ें अपलोड करता जाऊँ, तो कहीं जाइएगा मत, स्टार्ट करते हैं। जी, यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले आपने आर को इंस्टॉल करना है तो आप गूगल पे जाएंगे। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे आप लिखेंगे आर cran. आर cran लिखने के बाद आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप आर फॉर विंडोज़, अगर विंडोज़ के लिए इंस्टॉल करना है आप यहाँ पे जाएंगे, मैक के लिए करना है तो यहाँ पे जाएंगे। मेरे पास विंडोज़ है तो मैं विंडोज़ पे क्लिक करता हूँ and then download R four point two point two for Windows. अभी इस वक्त फोर पॉइंट टू पॉइंट टू चल रहा है, आपके वक्त हो सकता है थोड़ा सा लेटेस्ट आ जाए तो आपने वो वाला इंस्टॉल कर लेना, but for now we are downloading this. ये डाउनलोड हो जाएगा यहाँ पे, तो हम यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं और हमारे पास जहाँ पे ये डाउनलोड हुआ है वहाँ पे जाके भी क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ये एक सी फाइल आ गई, मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ। डबल क्लिक करने के बाद we will install this first. ये हमारे पास आ गया, इस पर मैं ओके पे क्लिक करता हूँ, नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ एंड then yes, next पे, नेक्स्ट पे, नेक्स्ट पे, नेक्स्ट एंड इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो इस तरीके से आपका आर जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा। आर को इंस्टॉल करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि सारी बात है हमने आर पे काम करना है तो ज़रूरी तो होगा ना। आर को इंस्टॉल करते वक्त आपने एक बात का ख्याल रखना है कि कोई और installation ना चल रही हो और ना इसको बीच में रोकना है, आपने फिनिश कर देना है इसको। फिर उसके फ़ौरन बाद आपने एक और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे लिखें RStudio. RStudio पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे डाउनलोड RStudio पे क्लिक कर लें तब भी ठीक है। RStudio की वेबसाइट पे चले जाएं तो ये इस तरीके से आपको वेबसाइट नज़र आएगी। प्रोडक्ट्स पे जाएंगे तो आप यहाँ पे RStudio I D E पे क्लिक करेंगे तब भी आपके पास आ जाएगा और राइट क्लिक, राइट पे यहाँ पे भी आपके पास RStudio आ रहा है। तो मैं इस पर भी क्लिक करता हूँ या वहाँ पे करता हूँ, it's similar. RStudio for desktop हमने लेना है तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ।
इंस्टॉल आर, हमने पहले से आर कर लिया install. R studio for Windows पे क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही हमारे पास Rstudio फॉर विंडोज़ यहाँ पे आ गया, ठीक है। अगेन हम जैसे ही हमारे पास डाउनलोड होता है, हम इस पर क्लिक करके यहीं से भी चला सकते हैं। तो मैंने यहाँ से इसे ऑन किया, रन किया और ये इस तरीके से मेरे पास installation स्टार्ट हो जाएगी। मैं नेक्स्ट करता हूँ, अगेन नेक्स्ट करता हूँ, अगेन नेक्स्ट करता हूँ और ये मेरे पास Rstudio यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे इंस्टॉल करते वक्त आपने बात का ख्याल रखना है कि हमारे पास दो सॉफ्टवेयर हमें चाहिए, एक आर है, दूसरा Rstudio है। जब ये दोनों आपके पास इंस्टॉल हो जाएंगे फिर हम यहाँ से काम स्टार्ट करेंगे। मीन वाइल आपको मैं दो चीज़ें बता दूँ कि आर जो है वो ओरिजिनल सॉफ्टवेयर है जो r programming के लिए यूज़ किया जाता है, जो हमने पहले इंस्टॉल किया, और Rstudio जो है जो यहाँ से हमने डाउनलोड करके इंस्टॉल किया, ये इसकी आईडीई है। आईडीई बोलते हैं इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट को, यानी कि आर जो है आर के अंदर भी चल सकता था, लेकिन उसमें थोड़ी सी मक्खन मलाई लगा के किसी अच्छे तरीके से चलाने के लिए हमने Rstudio को इंस्टॉल किया। Rstudio कुछ नहीं करता, सिंपली ये इसको चलाने में मदद देता है आर को, ठीक है। तो आईडीई का मतलब है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। यहाँ पे आपने दोनों को इंस्टॉल कर लिया। अब दोनों को इंस्टॉल करने के बाद हम चेक करते हैं कि हमारे पास क्या installation हो चुकी है। यहाँ पे आप लिखें आर, जैसे आर लिखेंगे तो Rstudio आपके पास आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। इस पे डबल सिंगल क्लिक कर लें या डबल कर लें, इट्स द सेम थिंग। और ये हमारे पास इस तरीके से Rstudio जो है वो रन कर पड़ता है, ठीक है। मेरे पास क्योंकि ये इस कलर में आ रहा है because I have installed it already, और जब मैंने दोबारा से इंस्टॉल किया तो मेरे पास इस तरीके से आ रहा है। आप यहाँ पे टूल्स पे जाएं, ग्लोबल ऑप्शंस पे जाएं और आप ये थीम सबसे पहले अपीयरेंस पे जाके इसकी चेंज कर लें। मैंने कोबाल्ट की हुई है। अगर आप इसकी नॉर्मल थीम रखना चाहते हैं, जो मेरे ख्याल से कियास नहीं एम्बियंस होती है, नहीं ये भी नहीं होती, कियास, क्रोम, क्लाउड्स, क्रोम या क्लाउड्स, ये वाइट कलर की थीम्स होती हैं। अगर आप इसको रखना चाहते हैं इट्स अप टू यू, लेकिन अगर आप इसको थीम को डिफरेंट करना चाहते हैं तो then it's it's fine, it's also your choice. आप यहाँ से इस थीम को सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, और यहाँ से ओके कर दें तो ये वाइट थीम इस तरीके से आपके पास आ रही होगी, ठीक है। और आपके पास ये विंडो नहीं आ रही होगी, वो क्यों नहीं आ रही होगी उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। आप सिंपली क्या कर सकते हैं, आपके पास कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है, तीन विंडोज़ आ रही होंगी, ठीक है। जैसे आपके पास ये तीन विंडोज़ आ रही हैं, आप यहाँ पे क्लिक करके चौथी विंडो लेके आ सकते हैं। और अगर आपके पास फिर नहीं आती चौथी window, then you can actually click here और स्क्रिप्ट पे क्लिक करके आप स्टार्ट कर सकते हैं। अब अगली चीज़ हम देखते हैं, हमने आर और Rstudio को इंस्टॉल कर लिया। अब आगे क्या काम है, ये आर था जी जो सिंपल आर है, ये इस तरीके से है, और Rstudio जो हमने खोला था वो कुछ इस तरीके से है, ठीक है। अब Rstudio जो है ये आपको पता है कि ये थोड़ा सा फैंसी है, इसमें चार पेन्स आ रही हैं। पेन्स का मतलब है चार किस्म की विंडोज़ आ रही हैं और यहाँ पे सिर्फ एक किस्म की आ रही है। इस वजह से हम इसको नहीं यूज़ करते, हम Rstudio के अंदर आर को यूज़ करते हैं, ठीक है। थिंग यहाँ से हम आर को बंद करते हैं नो पे क्लिक करके, और ये Rstudio हमारे पास आ गया। हम अब इसे यूटिलाइज़ करेंगे, लेकिन before that I would suggest जब भी आपने आर पे काम स्टार्ट करना है आप एक फ़ोल्डर बना लें। मैं डेस्कटॉप पे फोल्डर बना लेता हूँ अपने पास। यहाँ पे मैं फ़ोल्डर का नाम रख देता हूँ आर r with aammar, ठीक है। इस फोल्डर के अंदर अब हमने सारा काम करना है, ठीक है। ये मैंने फोल्डर बना लिया। तो जैसे आप Rstudio को ओपन करें, सबसे पहले एक प्रोजेक्ट बनाएं। प्रोजेक्ट कैसे बनाएं, यहाँ पे क्लिक करें, ये जो राइट साइड पे आ रहा है न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करें और यहाँ से एक प्रोजेक्ट बनाएंगे आप जिसके अंदर आपका आइंदा वाला सारा काम होगा जो एक डायरेक्टरी के अंदर होगा। अगर आप नया फोल्डर बनाना चाहते हैं तो वो बना लें, एग्जिस्टिंग फोल्डर के अंदर जाना चाहते हैं तो वो चले जाएं। डायरेक्टरी का मतलब फोल्डर होता है। मैं न्यू फोल्डर बनाता हूँ और न्यू प्रोजेक्ट हमने बनाना है तो इस पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर मेरे पास r with aammar के नाम से एक फोल्डर है, इसी के अंदर मैं जाके ओपन करता हूँ इसे और यहाँ पे बनाता हूँ मैं फोल्डर जिसका नाम है फॉर एग्जांपल सेवन डेज वर्कशॉप के नाम से, ठीक है। तो इसको बनाने के बाद मैं क्रिएट कर देता हूँ। तो ये मेरा फोल्डर जो है आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली जनरेट हो गया यहाँ पे इस, इस डायरेक्टरी के अंदर सेवन डेज वर्कशॉप के नाम से, और ये इस तरह की आर प्रोजेक्ट की फाइल बन गई है। इसका मकसद ये होगा कि जब भी हम Rstudio को ओपन करेंगे तो ये डायरेक्टली हम यहाँ से प्रोजेक्ट सेलेक्ट करेंगे और सारी की सारी फाइल्स और सारी की सारी चीज़ें वहीं पे हमारे पास आने लग जाएंगी। सेकंड काम मैं ये करता होता हूँ जब भी मैं Rstudio के ऊपर काम करूँ, वो है कि मैं यहाँ से ग्लोबल ऑप्शन पे जाके अपीयरेंस पे जाके कोबाल्ट थीम को यूटिलाइज करता हूँ हमेशा, ठीक हो गया। तो यहाँ पे जैसे मैंने थीम को सेट किया है कोबाल्ट के ऊपर, आप देख सकते हैं कि हमारी ये थीम इस तरीके से आ गई है। अब हम सबसे पहले अपना स्क्रिप्ट बनाएंगे, यहाँ पे क्लिक करके आर न्यू स्क्रिप्ट बनाएंगे। स्क्रिप्ट बनाने के बाद जब मैं कंट्रोल एस करता हूँ तो इसका कोई नाम हम रख देते हैं। मैं इसको बोल देता हूँ डे वन, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं इसको बोलता हूँ डे अंडरस्कोर वन।
इसके नाम से हमने आर का स्क्रिप्ट बनाया, आप देखें यहाँ पे भी आ गया, और अगर आप उस फोल्डर के अंदर जाएंगे यहाँ पे तो आपको यहाँ पे भी स्क्रिप्ट मिल जाएगा। आर के स्क्रिप्ट जो है इस तरीके से काम करते हैं, ठीक है। तो इसकी चार पेन्स होती हैं बेसिकली आर की। पहली होती है ये वाली पेन, इसके अंदर आप सारा कुछ लिखते हैं, ठीक है, ये जो यहाँ से लेके यहाँ तक, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप कुछ भी लिखेंगे वो कोड लिखा जाएगा और रन करेंगे तो वो रन हो जाएगा। दूसरी होती है ये वाली टर्म, टर्मिनल की या कंसोल की पेन। तीसरी होती है आपके पास ये एनवायरनमेंट की और हिस्ट्री की पेन, और चौथी आपके पास प्लॉट्स की, फाइल्स की और हेल्प की और व्यूअर और प्रेजेंटेशन वगैरह सारा कुछ यहाँ पे होता है। जब भी आपने आर सीखना है, आप एक बात का ख्याल रखें कि यहाँ पे आपके पास ट्यूटोरियल्स वगैरह सारे अवेलेबल हैं। यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आप बेबहा ट्यूटोरियल्स आर के यहीं से देख सकते हैं। और यहाँ पे अगर आपने प्लॉट्स वगैरह देखने होंगे तो वो यहाँ पे आएंगे। पैकेजेस क्या होते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे, वो यहाँ पे होंगे। हेल्प का मेन्यू यहाँ पे होगा, व्यूअर और प्रेजेंटेशन वगैरह यहाँ पे आ रही होगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अगर हमने डायरेक्टली टर्मिनल से आर चलाना है तो हम यहाँ से चला लेंगे और कंसोल से यहाँ से। आप टेंशन ना लें, जितनी भी मैं आपको बातें बता रहा हूँ हम इनको खुद वन बाय वन करके देखने वाले हैं, तो टेंशन लेने की बात नहीं है। अभी आप अपना प्रोजेक्ट बनाएं, इसको सेव करें, कंट्रोल एस दबाएं, दबाने के बाद यहाँ से जब बंद करेंगे तो आपका प्रोजेक्ट यहाँ पे सेव हो गया है। जब भी आप Rstudio ओपन करेंगे तो आपके रिसेंट प्रोजेक्ट के साथ ओपन होगा वो, ठीक है। यहाँ पे हम जाते हैं, ये देखें जी Rstudio हमारे पास ओपन हो गया, तो ये रिसेंट प्रोजेक्ट ऑटोमेटिकली है। अगर आपके दो तीन प्रोजेक्ट हैं तो आप यहाँ से भी अगला अपना नया प्रोजेक्ट जो है वो उसे ओपन कर सकते हैं। सो हम देखेंगे नेक्स्ट केस के अंदर कैसे कोड लिखना है और कैसे किन चीज़ों को चलाना है।
जी, तो कैसा लगा आपको? आर को आपने इंस्टॉल कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो वीडियो को रिपीट पे लगाएं, दोबारा से चेक करें। आर को, Rstudio को, इन दोनों चीज़ों को इंस्टॉल कर लें और जिस तरीके से मैंने प्रोजेक्ट बनाना आपको बताया उसको देख लें। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं। टेक केयर, अपना ख्याल रखें, कहीं जाइएगा मत, अगली वीडियो आ रही है। अल्लाह हाफिज़।